Hello everyone and once again welcome to digital marketing course by WsCube Tech. Myself Umar Tazkeer. Guys, इस पर्टिकुलर video में हम लोग बात करने वाले हैं कि आखिर क्यों हम Instagram को ही यूज करें अपने बिजनेस को प्रमोट करने के लिए, या क्या बेनिफिट्स हमें मिलेंगे अगर हम अपने बिजनेस को Instagram के थ्रू प्रमोट करते हैं, या Instagram हमें ऐसी कौन-कौन सी फैसिलिटीज प्रोवाइड करता है जिसके बेसिस पर हम ये कह सकते हैं कि हमारा चाहे वो बिजनेस छोटा हो या बड़ा हो, हम उसको Instagram के ऊपर प्रमोट कर सकते हो। प्रमोट ही नहीं कर सकते बल्कि वहां से कुछ हम बेनिफिट्स भी ले सकते हैं, यानी पर वहां पर हम, आ, जो है क्लाइंट्स क्लोज कर सकते हैं, या अगर हमारा कोई प्रोडक्ट सर्विस है तो हम वहां से उसको सेल कर सकते हैं। चलिए बात करते हैं इन सारी चीज़ों की, और कुछ पॉइंट्स हैं यहाँ पर जिनको हम लोग एक एक करके डिस्कस करेंगे। The first thing is, जो इंपॉर्टेंट चीज है, इंस्टाग्रामर्स आर शॉपर्स। ये गाइस एक मेंटालिटी है, हम मान लें, या एक तरीके से हम मान सकते हैं एक कैरेक्टरिस्टिक्स है कि ज्यादातर जो यूजर्स हैं Instagram के ऊपर वो शॉप करते हैं, वो खरीदते हैं। ये देखा गया है कि जो यूजर्स Facebook के ऊपर होते हैं और जो यूजर्स Instagram के ऊपर होते हैं, कुछ यूजर्स जो ट्विटर के ऊपर जाते हैं, तो ट्विटर के ऊपर जो यूजर्स जाते हैं वो किसी भी चीज़ को परचेज करने नहीं जाते हैं, खरीदने नहीं जाते। बट वहीं पर अगर इसको ट्विटर को कंपेयर करते हैं Facebook से और Instagram से, तो देखने को मिला है, रिसर्च ये शो करती है, स्टडी शो करती है, फैक्ट्स डेटा ये शो करती है कि Instagram के ऊपर जो यूजर्स हैं वो शॉप करते हैं, मतलब चीज़ों को खरीदते हैं, इंगेज होते हैं, वहां पर किसी भी प्रोडक्ट को, सर्विस को खरीद सकते हैं, लीड अपनी दे सकते हैं वहां पर। तो ये एक बहुत ही बेन-, बड़ा बेनिफिट है जो Instagram प्लेटफॉर्म के साथ है। मतलब अगर क्वेश्चन ये है कि Instagram के ऊपर हम अपने प्रोडक्ट या सर्विस को क्यों प्रमोट करें, तो उसमें ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एक आंसर है कि Instagram are shoppers, Instagrammers basically are shoppers, मतलब वो लोग जो Instagram को ब्राउज करते हैं वो शॉपर्स भी हैं, वो चीजों को खरीदते हैं। They engage with the shoppable post and purchases from there. बहुत सारी शॉपेबल पोस्ट भी होती है Instagram के ऊपर, तो वो उससे इंगेज करते हैं और वहां से चीजों को खरीदते हैं। Next is you have to be consistent on Instagram platform to grow Instagram and engagement. देखो, अगर आपको लगता है कि मेरे Instagram के फॉलोअर्स नहीं बढ़ रहे हैं, मैं जो पोस्ट डालता हूँ उसके ऊपर लाइक नहीं आ रहे हैं, कमेंट्स नहीं आ रहे, शेयर नहीं आ रहे हैं, कोई सेव नहीं कर रहा है, कोई किसी भी तरीके से इंटरेक्ट नहीं कर रहा है, बहुत ज़्यादा लोगों तक पहुंच नहीं रही मेरी पोस्ट, तो इन सब के पीछे एक बहुत बड़ा रीजन है, वो होता है हमारा इनकंसिस्टेंसी। गाइज, अगर आप अपनी पोस्ट को लेकर कंसिस्टेंट नहीं है, आज आपने पोस्ट करी उसके बाद दस दिन के लिए आप गायब हो गए और दस दिन बाद फिर आप कुछ पोस्ट कर रहे हैं वो भी रिलेवेंट नहीं है, फिर आप गायब हो गए एक महीने के लिए और फिर उसके बाद पोस्ट कर रहे हैं, तो कभी भी आपका जो Instagram अकाउंट है वो ग्रो नहीं हो पाएगा, लोग उसको शेयर नहीं करेंगे, लोग आपकी प्रोफाइल के साथ इंटरेक्ट नहीं करेंगे। इसके लिए देखो एफर्ट जरूर लगेंगे, बट ये जरूरी है कि आप कंसिस्टेंट कंटेंट पोस्ट करें, ठीक है, रेगुलर कंटेंट पोस्ट करें। और इसी के लिए मैं सोशल मीडिया में जो सबसे पहले मैंने आपको एक स्ट्रेटजी बताई थी वो थी हमारी कंटेंट कैलेंडर की, कि आखिर कंटेंट कैलेंडर क्या होता है और वो किस तरीके से दिखता है। चलिए आगे बात करते हैं हम लोग। Any type of business can adopt Instagram, starting from small cake shop to giants like Apple, and even individuals and content creators can also uh, run their account on Instagram. मतलब ये है कि अगर आपको ये लग रहा है कि Instagram केवल और केवल बड़े बिजनेसेस के लिए है या केवल Instagram छोटे बिजनेसेस के लिए है या केवल इंडिविजुअल्स के लिए है, फ्रीलांसर्स के लिए, तो ऐसा नहीं है। Instagram एक ऐसा प्लेटफॉर्म है गाइस जो छोटे बिजनेसेस के लिए भी है। इवन जैसे मैंने एक एग्जांपल बताया, अगर आपकी एक केक शॉप है, एक छोटी सी बेकरी शॉप है, तब भी आपके लिए जो है Instagram प्लेटफॉर्म जो है वो वैल्यूएबल हो सकता है। अगर आपकी छोटी सी कोचिंग क्लासेस है, कोचिंग क्लासेस भी, भी फिर भी थोड़ा सा बड़ा वर्ड हो गया। अगर हम बात करें ट्यूशन क्लासेस की, जो एकेडमिक ट्यूशन प्रोवाइड करते हैं, एट्थ, नाइन्थ, टेंथ, इलेवेंथ को अगर आप ट्यूशन प्रोवाइड करते हैं, इस टाइप का भी अगर आपका कोई बिजनेस है, छोटे से छोटा बिजनेस है, तो उसको भी Instagram प्लेटफॉर्म से बड़ी ज़्यादा हेल्प मिल सकती है। अगर कोई बहुत बड़ी कंपनी, आप देखो इस चीज़ को जाके आप Instagram पर रिसर्च करो तो आप देखोगे छोटे से छोटे बिजनेस की भी Instagram प्रोफाइल के ऊपर बहुत ज़्यादा एंगेजमेंट है। बड़े से बड़ा बिजनेस जो वेरीफाइड बिजनेस होते हैं, वो ब्लू टिक देखते हो ना आप, ब्लू टिक, बड़े से बड़े बिजनेस, एप्पल का अकाउंट आप जाके देखो, आप एचसीएल का अकाउंट जाके देखो, आप टीसीएस का अकाउंट जाके देखो, आप किसी और बड़ी कंपनी का जो बड़े ब्रांड है उसका अकाउंट, नाइकी का, एडिडास का, रिबॉक का, ठीक है, किसी का भी आप अकाउंट जाकर देखो वहां पर, तो आप क्या देखोगे, वहां पर आपको बहुत ज़्यादा एंगेजमेंट मिलेगा। तो जितना एंगेजमेंट आपको बड़े अकाउंट्स में मिल सकता है, उतना एंगेजमेंट आपको छोटे अकाउंट्स में मिल सकता है। ऐसा नहीं है कि छोटे बिजनेसेस यहाँ पर जा नहीं सकते Instagram के ऊपर, वो खुद को प्रमोट नहीं कर सकते, ऐसा बिल्कुल नहीं। Instagram के ऊपर छोटे बिजनेसेस भी प्रमोट होते हैं। इवन छोटे बिजनेसेस के साथ मैंने इंडिविजुअल्स भी लिखा है। इंडिविजुअल्स का मतलब ये हो गया जैसे फ्रीलांसर, अगर मैं Digital Marketing की ट्रेनिंग प्रोवाइड करता हूँ एज अ फ्रीलांसर, मैं किसी कंपनी के साथ नहीं अटैच हूँ, मेरी कोई कंपनी नहीं है, मैं केवल Digital Marketing की सर्विस प्रोवाइड करता हूँ या ट्रेनिंग प्रोवाइड करता हूँ, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से भी मैं Instagram को बहुत अच्छी तरीके से यूज़ कर सकता हूँ और वहाँ से बड़े सारे पोटेंशियल क्लाइंट्स मैं ले सकता हूँ। तो इंडिविजुअल्स को भी हेल्प करने वाला है। उसके बाद कंटेंट क्रिएटर्स को, कंटेंट क्रिएटर्स मतलब जैसे यूट्यूबर्स हो गए और जो अलग-अलग तरीके का कंटेंट बनाते हैं, हो सकता है टेक्स्ट बेस्ड कंटेंट बना रहे हो, हो रहा हो सकता है वीडियो बेस्ड कंटेंट बना रहे हो, तो उनके लिए भी Instagram है। तो एक बात ये समझ में आती है कि Instagram आज की डेट में इतना पावरफुल प्लेटफॉर्म है, इतना ज़्यादा इंगेजिंग प्लेटफॉर्म है कि आपका बिजनेस किसी भी साइज का हो, किसी भी टाइप का हो, आप जाकर इन सारी चीज़ों को आपको प्रैक्टिकली Instagram प्लेटफॉर्म पे जाना है और वहां पर एक-एक चीज़ आपको सर्च करनी है, राइट। एक-एक चीज़ सर्च करनी है आपको कि देखो ये वाला बिजनेस मैं सर्च कर रहा हूँ तो इसके वहां पर कौन-कौन से हमें बिजनेसेस दिख रहे हैं। एक दूसरे टाइप ऑफ बिजनेस मैं सर्च कर रहा हूँ, जैसे मैं कोचिंग इंडस्ट्री के बारे में सर्च कर रहा हूँ तो वहां पर हमें कौन-कौन से बिजनेसेस दिख रहे हैं। इससे आपको पता चलेगा कि जो Instagram के ऊपर बिजनेसेस हैं उनकी वैरायटी कितनी ज़्यादा है। एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़, आप इस चीज़ की भी कोशिश ज़रूर करें कि जो आपकी निश है, निश का मतलब मैं बता देता हूँ आपको, ये वर्ड कई बार आप सुनेंगे आगे। निश का मतलब होता है दोस्तों कैटेगरी।
कैटेगरी। जैसे मैं किस निश में काम करता हूँ, Digital Marketing में। आप किस निश में हो, आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की निश में हो। कोई अगर किसी और जैसे कोई हेल्थ वगैरह की निश है, हेल्थ प्रोडक्ट्स वगैरह कोई बेचता है तो हम बोलेंगे वो हेल्थ निश में है, ठीक है। कोई अगर ट्रेनिंग्स प्रोवाइड करता है तो हम बोलेंगे वो एडुकेशन निश में, मैं Digital Marketing निश में हूँ, ठीक है। कोई फिटनेस निश में काम कर सकता है। तो ये होती है कैटेगरी, कौन किस फील्ड में है, इसको आसान शब्दों में समझें तो कौन किस फील्ड में है, ये चीज़ होती है हमारी निश। तो Instagram के ऊपर सभी तरीके के निशेस के लिए बिजनेसेस अवेलेबल हैं। <clears throat> इसके बाद organic reach can still be there using hashtags. ऐसा नहीं है कि ऑर्गेनिक रीच नहीं, ऑर्गेनिक रीच का मतलब क्या होता है कि आप कोई पेड ऐड नहीं चला रहे हो, आप पोस्ट अपनी कर रहे हो, प्रॉपर तरीके से टारगेटेड आप पोस्ट कर रहे हो और उसके बेसिस पर वो जो पोस्ट है वो अलग-अलग लोगों तक जा रही है, आप कोई पेड प्रमोशन नहीं कर रहे हो। तो जब कभी भी पेड प्रमोशन नहीं होगा वहां पर गाइस जो वर्ड यूज होगा वो होगा ऑर्गेनिक। तो अभी भी Instagram के ऊपर ऑर्गेनिक रीच है। अगर हम प्रॉपरली हैशटैग्स वगैरह को रिसर्च करके Instagram के ऊपर लगाते हैं तो देयर आर चांसेस कि हमारी पोस्ट जो है वो ज्यादा से ज्यादा लोगों तक दिखे और यही हमारा अल्टीमेट गोल होता है। Then opportunity to run Instagram ads which is still not that costly and provide you maximum reach. मतलब हम Instagram ads भी रन कर सकते हैं और अभी Instagram ads बहुत ज़्यादा कॉस्टली नहीं। ये सारे वो रीजंस हैं जो आपको कन्विंस करते हैं कि आपको Instagram के ऊपर जाना चाहिए और Instagram के ऊपर अपनी बिजनेस प्रेजेंस बनानी चाहिए और बिजनेस को प्रमोट करना चाहिए। You can directly engage with your competitors. आप ये भी कर सकते हैं कि आपके कॉम्पिटिटर्स हैं, जैसे जो भी आपके कॉम्पिटिटर्स हैं उनके नी, उनकी पोस्ट के ऊपर जाकर अगर लोग कुछ कमेंट कर रहे हैं तो वहां पर भी जाके आप अपनी बात कर सकते हैं, अपने पॉइंट रख सकते हैं। तो बेसिकली यहाँ पर आप इंगेजमेंट बहुत ज़्यादा कर सकते हैं। तो ये वो सारे पॉइंट्स हैं दोस्तों जो इस बात को जस्टिफाई करते हैं कि आज की डेट में अगर आपको अपने बिजनेस को प्रमोट करना है तो Facebook के साथ-साथ आपको Instagram के लिए बड़ी ही रिजिड, सॉलिड और अच्छी स्ट्रेटजी बनानी पड़ेगी। दोस्तों इस पर्टिकुलर video में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट video में और कुछ बात करेंगे हम लोग Instagram प्लेटफॉर्म के Practical एस्पेक्ट के ऊपर। See you there, thank you.